हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे palak paneer बिल्कुल होटल जैसी टेस्ट में बना के तैयार करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, मैं इसमें कुछ tips आपको बताऊँगी जो कि आपको बहुत ध्यान से देखने हैं और फॉलो करना है, इसलिए पूरी videos देखते रहिए। सबसे पहले तो हमें पालक को अच्छे से इसके डंठल निकाल के उसको साफ़ करके रख लेना है। ये देखिए मैंने अच्छे से साफ़ करके इसको रख लिया है इसके पत्ते, और पनीर को मैंने क्यूब्स में काट लिया। आप साइज़ अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लें, छोटा या बड़ा। सबसे पहले हमने पानी को बॉईल कर लिया है, ये देखिए। अब हम इसमें सारी पालक अपनी डाल देंगे उबलने के लिए। अच्छे से हमें इसे उबालना है, चाहे तो इसको बंद कर देंगे तो जल्दी से उबाल आ जाएगा। ये देखिए अब ये अच्छे से बॉईल हो गई है। अब इसको हल्का सा एक पत्ती को हम थोड़ा सा उंगली में मैश करके देख लेंगे। देखिए ये अच्छे से उबल गई है, मैश हो रही है। अब इसको हम ड्रेनर में अच्छे से छान लेंगे एक छन्नी में, और पानी जो है वो उसको हम रख लेंगे, उसको फेंकना नहीं है हमें। और पालक को हम जल्दी से ठंडे पानी में रख देंगे ताकि ज़्यादा अच्छे से ठंडी हो जाएगी। फिर हम इसको मिक्सर में डाल के अच्छे से एक पेस्ट बना लेंगे। देखिए पेस्ट बन के बिल्कुल रेडी है। अब हम चढ़ाएँगे कढ़ाई, उसमें हम डालेंगे घी। ये है पहली टिप कि इसको हमें घी में ही बनाना है, याद रख के। और अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा बटर। ये देखिए दो से तीन क्यूब्स काट के मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब फ्लेम को हम यहाँ पे बिल्कुल स्लो रखेंगे ताकि बटर जो है जल ना जाए। अब डाल देंगे इसमें हम जीरा लगभग आधी चम्मच। अब इसको हल्का सा हम भून लेंगे, थोड़ा जैसी खुशबू हल्की सी आने लगेगी तो हम इसमें डाल देंगे ढेर सारा लहसुन। इसमें लहसुन की क्वांटिटी अच्छी डालेंगे, ये याद रखना है आपको कि लहसुन इसमें बिल्कुल भी कमी नहीं होना चाहिए। जो लहसुन का फ्लेवर इसमें होता है वो बहुत अच्छा आता है। और इसी तरह से हम इसको हल्का सा ब्राउनिश कर लेंगे चलाते हुए, और गैस को हम यहाँ पे हल्का सा मीडियम टू लो कर लेंगे। अब डाल देंगे दो से तीन हरी मिर्ची कटी हुई, हल्का सा इसको हम लोग चला लेंगे। सौते होते ही डाल देंगे इसमें हम लोग कटी हुई प्याज, लगभग दो बड़ी चॉप करी हुई प्याज है, इसको हम डाल के अच्छे से इसे ब्राउनिश होने तक चलाते रहेंगे। और लहसुन और मिर्ची को भी हम लोग इसके साथ ही फ्राई करते रहेंगे। अब डाल देंगे यहाँ पे नमक ताकि जल्दी से प्याज हमारी पकने लगे। अब इसको हम चलाते हुए यूँ ही भून लेंगे थोड़ा प्याज और लहसुन को साथ में। ये देखिए हल्की सी जब हल्की ब्राउनिश कलर हो जाए तब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। थोड़ा सा डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर पिसा हुआ, थोड़ा सा डाल देंगे हल्दी पाउडर लगभग आधी चम्मच, दोनों चीज़ें, और धनिया पाउडर डाल देंगे एक चम्मच भर के। अब इसको हम यहाँ पे हल्का सा भून लेंगे। यहाँ पे हमें लो कर देनी है फ्लेम को ताकि मसाले सूखे जल ना जाए।
फिर हम डाल देंगे इसमें एक बड़े साइज़ का लाल चॉप करा हुआ टमाटर। इसको भी हम हल्का सा भून लेंगे। इस तरह से करछी से हम इसको हल्का सा मैश करते रहेंगे ताकि जल्दी से पक जाए और दो मिनट के लिए इसको हम ढाक देंगे ताकि टमाटर जल्दी से गल जाए। ये देखिए टमाटर हमारे हल्के से मैश हो गए, मीन्स गल गए हैं और मसाला भी हमारा बिल्कुल भुन के रेडी है। अब इसको चलाते हुए अब इसमें हम डाल देंगे पालक, जो हमने अच्छे से पेस्ट बना के रखी थी, इसमें पूरी ऐड कर देंगे और इसको हम लोग साथ में मसाले की भून लेंगे। ध्यान रखना है इसमें दूसरी टिप्स की यही है कि हमें बहुत अच्छे से पालक को भूनना है। जितना अच्छे से आप इसको भून लेंगे उतना अच्छा ही इसका टेस्ट हो जाएगा। अब इसे अच्छे से हमने मिला लिया है। अब वो जो जार में हमने इसको पीसा था उसमें थोड़ा सा पानी मिला के पूरी पालक में अच्छे से मिला देंगे। और ध्यान रहे इसकी ग्रेवी थोड़ी सी थिक बनती है, इस वजह से पानी बहुत ज़्यादा हमें मिलाना नहीं है, बस इतना सा पानी जो हमने मिलाया है वो काफ़ी है। अब इसको हम ढक के पकाएंगे लगभग पाँच मिनट। अब इसे हम पाँच मिनट के बाद खोल के देखेंगे। ये देखिए हल्का सा इसका मॉइस्चर कम होने लगा है और घी भी ऊपर आएगा पकने के लिए। अब देखिए इसको फिर से हमें ढकना पड़ेगा with in five to ten minutes के लिए। अब इसको फिर से देखेंगे, ये देखिए इसका घी ऊपर आने लगा है, इसका मतलब ये पकने लगी है, भूनने लगी है। अभी इसे हम और थोड़ी देर पकाएंगे। अब हम डाल देंगे आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी कसूरी मेथी। अब इन दोनों को हमें अच्छे से मिला के फिर से पाँच से दस मिनट के लिए हमें ढक के पकाना होगा ताकि अभी पालक और थोड़ी देर भुनेगी। बस हमें यही चीज़ का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है कि पालक को हमें जितना ज़्यादा हो सके भून के पकाना है। ये देखिए फिर से हमने जब देखा है तो इसका घी ऊपर आ गया है अच्छे से और ये पूरी तरह से भुन गई है। अब हम डाल देंगे इसमें एक से डेढ़ चम्मच क्रीम। आप चाहें तो घर की क्रीम जो होती है मलाई दूध की, वो भी इसमें डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा टेस्ट देगी। और चाहे तो मार्केट की क्रीम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको अच्छे से पालक में हम मिला लेंगे और फिर इसको फिर से हम पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा कि हमें पालक को अच्छे से भूनना है और ध्यान रहे पनीर के क्यूब्स को हमें बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है। अब फिर से हमने इसको ढक दिया है। अब इसको हमने फिर फाइव टू टेन मिनट्स के बाद देखा है। ये देखिए अब ये बिल्कुल थिक हो गई है ग्रेवी। आप देखिए अभी थिकनेस आने लगी है। अब इसमें हम डाल देंगे पनीर के क्यूब्स। जब बिल्कुल रेडी हो पालक तभी हम डालेंगे पनीर को, ताकि ये टूट ना जाए। बहुत ही हल्के हाथों से हम पनीर को पालक में मिक्स करें।
अब हम इसको फिर से लास्ट बार फिर से ढक देंगे ताकि पालक का जितना भी टेस्ट है वो पनीर में ऑब्जर्व हो जाए, अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसको हम फिर से खोल के देखेंगे। ये देखिए, अब बिल्कुल रेडी है हमारी palak paneer, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। आप इसको बना के एक बार ज़रूर खाएं और अगर आपने ये बना के खाई, आपके घर वालों को इतनी पसंद आएगी कि वो होटल की palak paneer बिल्कुल भूल जाएंगे। ये देखिए, अब इसमें थोड़ा सा क्रीम और बटर डाल के हम इसको
सर्व करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक रहता है, उसमें ढेर सारी videos हैं, जाके देख सकते हैं। Thank you for watching.